सो फ्रेंड्स, अगर हमें Nifty फिफ्टी में ट्रेड करना होता है तो हमें टॉप फिफ्टी कंपनीज के इस इंडेक्स को समझना पड़ता है। लेकिन अगर हम किसी पर्टिकुलर स्टॉक्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो हमें सिर्फ उस सिंगल स्टॉक के बारे में नॉलेज लेना होगा। सो वेल गाइस, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम स्टॉक option trading कर सकते हैं। अब दोस्तों, जब हम बात करते हैं Nifty के अंदर ट्रेड कर रहे हैं, जब हम Nifty ऑप्शंस को ट्रेड करते हैं तो like Reliance, H D F C, इस तरीके से हमें जो टॉप फिफ्टी कंपनीज हैं लिस्टेड Nifty के अंदर उनको हमें समझना होता है। और भाई अगर एक भी कंपनी इधर उधर अगेंस्ट चलती है तो कहीं ना कहीं प्राइस के अंदर जो Nifty का प्राइस है उसके अंदर मूवमेंट में बहुत डिफरेंस रहता है। सो गाइस, अगर हमें एक सिंगल स्टॉक्स को रीड करना होगा तो कितना इजी हमारे लिए हो जाता है। सो भाई आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम स्टॉक्स option trading कर सकते हैं। वेल, मेरे पास ये डाउट आ रहा था कि भाई हमें स्टॉक्स option trading करना है तो हमें क्या स्ट्रेटेजी फॉलो अप करना होता है और किन स्टॉक्स को हम इंट्राडे के लिए या फिर ऑप्शंस trading के लिए स्टॉक्स के अंदर कैसे पिकअप करना होगा। सो वेल गाइस, यहां पे मैं यूज कर रहा हूं आज की इस वीडियो में धन एप्लीकेशन का, क्योंकि यहां पे मुझे एक प्लस पॉइंट मिलता है, मैं आपको समझाता हूं। एंड दोस्तों यहां पे सबसे पहले मैं बताना चाहता हूं, जो भी ये प्रॉफिट एंड लॉस होगा ऑप्शंस के अंदर या फिर trading में, उसको आपको इग्नोर करना है। वेल, इसको पहले लर्निंग पर्पस के लिए यूज करना है, राइट। सो गाइस, यहां पे देखो, सबसे पहले जैसे हम आते हैं हमें यहां पे स्टॉक्स देखने को मिलता है, ठीक है, स्टॉक्स। तो गाइस यहां पे देखो equities, E T F, option trading, ठीक है। यहां पे जैसे हम option trading के अंदर जाते हैं तो गाइज यहां पे देखो, जब हम Nifty की बात करते हैं तो Nifty में हम जब ट्रेड करना हो तो सिंपली हमें इस ऑप्शन चेन पे जाकर के हम Nifty के ऑप्शंस देख लेते हैं। बट लेकिन मार्केट में हो क्या रहा है, देखो मार्केट में होता है ये है कि भाई देखो पॉजिटिव स्टॉक्स अगर थर्टी फोर है तो कहीं ना कहीं थोड़े से नेगेटिव स्टॉक्स भी मार्केट के अंदर होते हैं। तो भाई हमें इन पर्टिकुलर, अगर जैसे आज की बात मैं करूं, जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो आज अल्ट्राटेक का अल्ट्राटेक सीमेंट का रिजल्ट आया हुआ है, तो इनका देखते हैं भाई। देखो सर्च करते हैं like UltraTech cement, right, UltraTech cement, तो इनका भाई रिजल्ट आया था, देखें कैसा परफॉर्म कर रहा है। सो राइट, यहाँ पे देखो मैं आपको कुछ चीजें समझाने वाला हूं कि कैसे ट्रेड करते हैं ऑप्शंस के अंदर। तो राइट, रिजल्ट के बाद देखो काफी यहाँ पे हलचल हुई और ये डाउन गया मार्केट, फिर डाउन फिर डाउन। अब जैसे फॉर एग्जांपल किसी हमें पर्टिकुलर एक सिंगल शेयर के अंदर ऑप्शंस trading करनी है तो हमें और शेयर्स को रीड करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो हम किस शेयर को समझेंगे, एक सिंगल। अब जैसे स्टॉक है अल्ट्राटेक सीमेंट, अगर हमें इसके अंदर ट्रेड लेना है तो हम अल्ट्राटेक सीमेंट को ही समझेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे आप एक सिंगल स्टॉक्स को समझ सकते हैं। बट लेकिन ट्रेड लेने से पहले ध्यान में रखना किस तरीके से हम यहाँ पे नॉर्मली ट्रेड लेते हैं। देखो दोस्तों, सबसे पहले जैसे हम धन ऐप के होम पेज पे आते हैं वापस, तो यहाँ पे देखो सबसे पहले नीचे जाओगे आप, मार्केट मूवर करके आपको एक ऑप्शन मिलता है। अब यहां पे आपको वो स्टॉक्स मिलेंगे जो सबसे ज्यादा बढ़ रहे होंगे या फिर जो सबसे ज्यादा गिर रहे होंगे। अब अल्टीमेटली स्टॉक्स कब गिरता है या फिर स्टॉक कब बढ़ता है, जब उसके अंदर ज्यादा डिमांड आएगी या फिर ज्यादा सप्लाई आएगी, ठीक है। ये गेम आपको पता है, मैंने सिखाया हुआ है डिमांड सप्लाई। अब भाइयों यहां पे जब हम बात करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आज देखो महिंद्रा एंड महिंद्रा चार परसेंट अभी तक बढ़ रहा है, ठीक है, चार परसेंट अभी तक बढ़ रहा है। तो आपको जब भी ट्रेड लेना है तो क्या देखना है, सुबह जब आप मॉर्निंग में उठते हो नाइन फिफ्टीन में मार्केट ओपन होगा, तो नाइन फिफ्टीन से लेकर के ऑलमोस्ट नाइन थर्टी तक आपको वॉच करना है। तो नाइन थर्टी पे दोस्तों आपको सबसे पहले वॉच करना होता है कि कौन सा शेयर आज की डेट में यहाँ पे टॉप मूवर यानी टॉप गेनर में यहाँ पे चल रहा है। फॉर एग्जांपल अभी के लिए महिंद्रा एंड महिंद्रा चल रहा है, ठीक है। अब जैसे मैंने इस पे क्लिक कर दिया महिंद्रा महिंद्रा, तो यहाँ पे जैसे हम आते हैं तो देखो मार्केट, फिर उसका लाइव जो भी चार्ट वगैरह यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शंस देखने को मिलता है, ठीक है, ऑप्शंस देखने को मिलता है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ व्यू इन डिटेल। तो कैसे ऑप्शंस trading करते हैं स्टॉक्स के अंदर समझना। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल आप देखो तो आज आज की डेट के अंदर ये फोर परसेंट ये शेयर बढ़ा हुआ है। अभी टाइमिंग हुई है इलेवन फोर्टी फाइव। अगर आप नाइन नाइन फिफ्टीन पे इस शेयर को देखते देखते हैं कितना भाव इसका चल रहा था, ठीक है। इसको चार्ट पे समझते हैं, फिर मैं आपको आगे समझाऊंगा कि भाई कैसे हमें क्या चीजें ध्यान में रखनी होती है। देखो दोस्तों, जब नाइन फिफ्टीन पे ये ओपन हुआ था तो it's near about two zero eight zero approx, ठीक है, टू जीरो एट जीरो। तो अभी महिंद्रा एंड महिंद्रा का भाव कितना चला है, टू वन फाइव नाइन। तो भाई अगर आपको ये पता चल जाए कि भाई नाइन फिफ्टीन पे जब ये ओपन हो रहा है तो उसके बाद मुझे कब ट्रेड लेना है, तो भाई स्टॉक्स ऑप्शन में आप मैं आप मतलब निफ्टी ऑप्शन से ज्यादा पैसा बना सकते हो, राइट। तो यहां पे देखो अब नाइन फिफ्टीन पे टू जीरो एट जीरो पे था, तो ऑप्शंस अभी के लिए कितनी वैल्यू होगी नाइन जीरो एट जीरो option की, nine two zero eight zero option की, राइट। सो गाइस ये देखो आज आज की डेट में इसका भाव कितना बढ़ा हुआ, ninety three percent, it's sixty two rupees भाई। तो अगर आप एक लोट लेते यहां पे तो एट एक लोट में आप लगभग लगभग एटीन थाउजेंड रुपीज यहां पे बना लेते, सिर्फ एक लोट के अंदर, सिर्फ एक लोट के अंदर। बट थोड़ा सा एक चीज मैं आपको आज समझाने वाला हूं कि जब भी हम बात करते हैं स्टॉक option trading की, तो थोड़ा सा हमें थोड़ा सा मार्जिन की जो रिक्वायरमेंट होती है थोड़ा सा एक्स्ट्रा चाहिए होता है, क्योंकि निफ्टी के अंदर एक इंडेक्स को ट्रेड कर रहे हैं, यहाँ पे हम स्टॉक ऑप्शन को ट्रेड कर रहे हैं, यानी एक शेयर के एक ऑप्शंस को ट्रेड कर रहे हैं। तो उस केस में क्या होता है कि हमें थोड़ा सा मार्जिन की रिक्वायरमेंट एक्स्ट्रा रहती है। अब यहाँ पे ट्रेड करने का तरीका क्या है, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल अब चार्ट पे आता हूं वापस भाई। अब देखो चार्ट पे जैसे आपको देखने को मिल रहा है कि भाई यहां पे मार्केट ओपन हुआ और मार्केट यहां तक जा सकता है, ठीक है, या फिर आपका व्यू है भी two one two one two zero तक जा सकता है। जब भी स्टॉक्स ऑप्शन के अंदर आपको ट्रेड करना है तो आपको वही ऑप्शन लेना है जहां तक आपको लगता है कि भाई मार्केट यहां तक जा सकता है। अब जस्ट फॉर एग्जांपल वो आपको एक तो लो कॉस्ट में भी पड़ेगा और अच्छा भी रहने वाला है। जैसे मेरा व्यू था भाई टू वन टू जीरो तक आज महिंद्रा एंड महिंद्रा जाएगा, तो आप देखो टू वन टू जीरो की कॉल का भाव देखो कितना चल रहा है, वन जीरो फोर, और उस टाइम पे कितना था, near about forty five rupees.
मॉर्निंग में, तो near about forty five rupees. अब यहाँ पे हमने तो भाई ट्रेड करके पैसा बनाया हुआ है, देखो यहाँ पे ट्रेड किया था हमने तो बनाया हुआ है, बट उस चीज़ को आप अवॉइड करना। बट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब भी आपको ट्रेड करना है स्टॉक्स ऑप्शन के अंदर तो आपको दो चीजें ध्यान में रखनी है। और कैसे ट्रेड करते हैं मैं ट्रेड लेकर के दिखाता हूँ। जस्ट फॉर एग्जाम्पल इसी शेयर के अंदर एंट्री कर लेते हैं, राइट। uh, इसमें जाते हैं ऑप्शंस में, ऑप्शंस में जाते हैं, लेकिन हालांकि अभी मैं इसमें पोजीशन अपनी होल्ड नहीं रखने वाला, उसको मैं कट कर दूंगा, बट मैं आपको जस्ट समझाना चाहता हूँ कि कैसे ट्रेड लेते हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पे स्टॉक ऑप्शन होगा टू वन एट जीरो, यहाँ पे सिंपल बाय का ऑप्शन होता है, बाय पे गए और यहाँ से एक लोट पे एंट्री किया, और ये इसको आप trading में भी ले सकते हो, नॉर्मल में भी ले सकते हो। मैं trading में ले रहा हूँ, instant buy, right, instant buy हो गया two seven two four five के भाव पे, ठीक है। वापिस चलते हैं, वापिस चलते हैं इस पे। अब देखो यहाँ पे मेरा ट्रेड जो लगा होगा, ये देखो ये मेरा ट्रेड लगा हुआ है, इसका भाव देख लो आप किस भाव पे बाय हुआ है ये, सेवन टू फोर फाइव, ठीक है, सेवन टू फोर फाइव। तो भाई अगर इसको आपको मैनेज करना है, इसमें स्टॉप लॉस लगाना है तो कैसे लगाओगे, देखो यहां से आपके पास trade and manage position on chart, ये ऑप्शन चार्ट पे आपको देखने को मिलता है। सो, आपको स्टॉप लॉस लगाना है, लाइक इस स्विंग का लो, स्विंग का लो लगाना है तो सिक्सटी थ्री रुपीज रहेगा, इसका लो लगाना है तो इस near about sixty nine point nine five, it's near about sixty nine point nine five. तो मैं ज़्यादा रिस्क नहीं लेने वाला हूँ भाई इन ट्रेड के अंदर, क्योंकि देखो मैं जस्ट आपको दिखाने के लिए ट्रेड मैंने यहाँ पे पंच किया, सिक्सटी नाइन सिक्सटी नाइन का ही लगा देते हैं, ठीक है, sixty nine point two five. तो ऐसे भाइयों आपको यहाँ पे वैल्यू एड ऑन करना है और सेल के बटन पे क्लिक कर देना है। तो अभी इसको छोड़ देते हैं, स्टॉप लॉस होता है कोई बात नहीं, होने देते हैं। तो देखो दोस्तों अब यहाँ पे जब आपको ट्रेड लेना है, वो ये नहीं है कि आप, आपको हर टाइम ट्रेड लेना है और किस शेयर के अंदर ट्रेड लेना है ये मैं समझाता हूं आपको, ठीक है। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट ये होना चाहिए कि भाई जहां पे बड़े प्लेयर का पैसा आ रहा है ना, उस वाले शेयर्स को आपको ऑप्शंस में बाय करके आप एक लेवरेज भी आपको मिल रहा है ऑप्शंस की, और वहां पैसा भी बना सकते हो। और पैसा बनाने का तरीका कैसे बनेगा, देखो सबसे पहले तो आपको टॉप गेनर सेलेक्ट करने हैं कि भाई देखो आज की जो टॉप गेनर है यहाँ पे आना है टॉप गेनर, तो मूवर्स के अंदर आपको टॉप गेनर मिलेगा। तो एटलीस्ट मिनिमम कोई शेयर जो जो शेयर आप देख रहे हो वो वन परसेंट से ऊपर मतलब बढ़ा हुआ होना चाहिए, वन परसेंट कम से कम वन परसेंट ध्यान रखना। जब आप नाइन फिफ्टीन पे आप आप एक एक डेमो ट्रेड करके देखना, जब नाइन फिफ्टीन पे आप मार्केट ओपन होगा नाइन फिफ्टीन पे, तो जस्ट आपको वॉच करना है कि भाई आज कौन सा शेयर बढ़ रहा है, ठीक है, कौन सा शेयर आज ज्यादा बढ़ रहा है। अल्टीमेटली जिसके अंदर वॉल्यूम आ रहा होगा, मेन चीज है वॉल्यूम। अब वॉल्यूम को कैसे देखना है, देखो महिंद्रा एंड महिंद्रा पे वापस जाता हूं भाई। अब जैसे मैं चार्ट पे गया, ठीक है, तो यहाँ पे आपको सर्च पे जाना है, यहाँ पे सर्च करना है आपको वॉल्यूम, ठीक है, मैंने वॉल्यूम सर्च किया। अब देखो सिर्फ आपको दोस्तों उसी शेयर में एंट्री करनी है जिसके अंदर वॉल्यूम आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहां पे जैसे जाते हो आप, ये देखो वॉल्यूम यहाँ पे, ठीक है, मॉर्निंग में देखो इसमें वॉल्यूम कितना था, it's near about, यहाँ पे देखो वॉल्यूम वाले चार्ट पे आ जाएगा फोर्टी ये देखो one nine two five eight point eight three, ठीक है। तो वॉल्यूम भी उसमें होना चाहिए, ठीक है, ध्यान से रखना, वॉल्यूम भी होना चाहिए। कभी कभी क्या होता है कि हम ट्रेड में एंट्री तो कर लेते हैं या फिर हम उस शेयर के अंदर ऑप्शंस में एंट्री तो कर लेते हैं बट उसमें वॉल्यूम नहीं होता, इसलिए वॉल्यूम पहले यहाँ पे आपको वॉल्यूम चेक कर लेना, ठीक है। पहला कॉन्सेप्ट हो गया कि भाई आपको वॉल्यूम चेक करना रहेगा, ठीक है। वॉल्यूम चेक कर लिया आपने, ठीक है गाइस। और यहाँ पे अभी देखो वन फिफ्टी सेवन पे ही ये छोटा मोटा लॉस दिखा, सेवेंटी टू के भाव पे चला हुआ है, कोई बात नहीं, इसका देख लेंगे अगर जो भी होता है इसमें। अब देखो पहला हो गया गाइस, आपको क्या करना है, वॉल्यूम चेक कर लेना है। दूसरा आपको क्या करना है कि at least one percent at least one percent वो शेयर मॉर्निंग में बढ़ा हुआ होना चाहिए या फिर एटलीस्ट वन परसेंट वो डाउन होना चाहिए। अब देखो ऑप्शन में तो आप कॉल भी ले सकते हो, पुट भी ले सकते हो, या फिर आप दोनों हैज भी कर सकते हो। देखो सबसे पहले जब भी ट्रेड लेने हैं तो एक ही शेयर के अंदर सारा ट्रेड नहीं लगा देने हैं, आपको कम से कम इतना मार्जिन आपके पास होना चाहिए कि आप तीन शेयर के अंदर ट्रेड कर सकते हो, एक एक दिन के अंदर तीन शेयर के अंदर एटलीस्ट ट्रेड ले पाओ, तो राइट। तो यहाँ पे फर्स्ट ये हो गया कि देखो महिंद्रा एंड महिंद्रा बढ़ रहा था। और दूसरी चीज, अब दूसरी चीज आपको क्या देखनी है, पहली चीज ये होगी कि भाई आपने वॉल्यूम देखना है। आ, दूसरा कॉन्सेप्ट हो गया कि एटलीस्ट वन परसेंट वो शेयर बढ़ा हुआ होना चाहिए या फिर वन परसेंट वो डाउन होना चाहिए। अब तीसरा कॉन्सेप्ट क्या देखना है आपको कि Nifty क्या कर रहा है भाई, ठीक है। अल्टीमेटली Nifty तो देखना है, देखो ओवरऑल मार्केट देखो कि ओवरऑल मार्केट ग्रीन है, अगर ओवरऑल मार्केट ग्रीन है तो then आप जो भी ट्रेड के अंदर पोजीशन लोगे, वो जिस भी शेयर के अंदर पोजीशन लोगे वो आप कॉल साइड की पोजीशन, मतलब नाइंटी परसेंट आप कॉल साइड की पोजीशन बनाओगे, क्योंकि अल्टीमेटली ये रियल स्ट्रक्चर है कि क्या हो रहा है। अल्टीमेटली ग्रीन ग्रीन है तो बुलिश है, जब बुलिश है तो आप कैसी पोजीशन बनाओगे, कॉल साइड की पोजीशन आप बनाओगे। मतलब नाइंटी परसेंट आप मार्केट के ट्रेंड में चलोगे, क्योंकि अगर आप मार्केट के ट्रेंड में चलोगे तो ही पैसा बनेगा, अगर मार्केट के अगेंस्ट चलोगे तो पैसा नहीं बनने वाला है, ठीक है। अब इसके बाद एक और चीज आपको देखनी है जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की आपको वेबसाइट पे देखने को मिलेगी। थोड़ी सी मेहनत लगेगी भाई, बट अगर ये मेहनत आपने कर ली ना तो आप स्टॉक्स ऑप्शंस को समझ सकते हो। और सबसे बड़ी बात है कि किस शेयर के अंदर वॉल्यूम आ रहा है उसके अंदर सही टाइम पे सही जगह पे एंट्री करके आप पैसा बना सकते हो। अभी मैं आपको बताता हूं कि एन एस ई की वेबसाइट पे आपको कैसे चेकआउट करना है। सो वेल गाइस, अब आपको क्या करना है, देखो अपने गूगल पे जा करके यहाँ पे ओ आई स्पोर्ट्स या फिर एन एस ई स्पोर्ट्स करके सर्च करना है आपको। तो जैसे यहाँ पे आप सर्च करोगे, ये मॉर्निंग में करना है भाई, इवनिंग में मत करना, क्योंकि देखो अल्टीमेटली जो पैसा आएगा वो ओवरनाइट आएगा या फिर मॉर्निंग में मार्केट के अंदर आएगा, ठीक है। तो बड़े जो प्लेयर्स का पैसा आएगा वो आपको समझ आ जाएगा। दोनों चीजें होनी चाहिए। देखो यहाँ पे आना है, हालांकि अगर आपके पास भाई लैपटॉप है then आप स्विच करो लैपटॉप पे, वहां पे आपको बहुत इजीली समझ आ जाएगा। मैं अभी मोबाइल फोन से इसलिए समझा रहा हूं कि मैक्सिमम जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं वो मोबाइल से ही ट्रेड करते हैं, तो उनके लिए भाई देखो अब यहाँ पे देखो भाइयों जो जो शेयर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, देखो बी सॉफ्ट ऐप है, टाटा केमिकल है, ई स्पोर्ट्स है, देखो Mahindra and Mahindra, M and and M. तो यहाँ पे मैं क्या समझाना चाहता हूं आपको, देखो जो भी शेयर आप देख रहे हो भाई उसका जो चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है, change in open interest is more than ten percent होना चाहिए।
कम से कम टेन और टेन से ज्यादा होना चाहिए। अब देखो महिंद्रा एंड महिंद्रा का कितना है, फिफ्टीन परसेंट है। तो भाई अगर मॉर्निंग में आप देखते तो ये ग्यारह बारह परसेंट के आसपास था, बट लेकिन आप देखो तो शेयर कैसे भाग रहा है। देखो अभी share two one six zero पे चल रहा है, फोर परसेंट भाग गया। अगर आप मॉर्निंग में लेते तो ये मानो कि आप एक लोट में कम से कम अठारह अठारह बीस बीस हजार रुपये प्रॉफिट बन रहा होता। हालांकि ये इन्फ्लुएंस करना नहीं है आपको कि भाई इतना प्रॉफिट बन रहा था, बट लेकिन एक आ, मैं आपको प्रैक्टिकल चीज बता रहा हूँ कि भाई कैसे आप चेकआउट कर सकते हो। देखो तो यहाँ पे देखो ये change in open interest, change in open interest, जी सारे शेयर्स, अब इनमें से आपको चूज करना है शेयर्स। अब ये नहीं है कि भाई देखो टॉप गेनर में वापस आता हूं वेबसाइट पे कि भाई यहाँ पे हीरो मोटोकॉर्प भी है, पावर ग्रिड भी है, ये भी है, ये ले लो वो ले लो, वो नहीं। जहां पे बड़े प्लेयर का पैसा आया हो मार्केट के अंदर, अब जैसे ये देखो बिरला सॉफ्ट ये शेयर है, ठीक है, तो यहां पे आप देखो बिरला सॉफ्ट, इसके अंदर देखो ओ आई तो आया, बट लेकिन ये मार्केट के अगेंस्ट चल रहा है share, market is bullish, but जो शेयर का भाव है ये मार्केट के अगेंस्ट है। तो then आप ट्रेड करोगे, आप कॉल लोगे, नो लोगे ना, आप कॉल सीई नहीं लोगे इसमें, इसमें आप पीई साइड ट्रेड लोगे। क्यों होगा? क्योंकि हम हम जैसे रिटेलर की सोच क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। अब जैसे रिटेलर्स जब मार्केट के अंदर आते हैं तो वो सोचते हैं कि यार मार्केट मार, ये शेयर गिर गया और बढ़ेगा और बढ़ेगा, तो वो जो बड़े प्लेयर्स होते हैं और उसको गिराते हैं, ठीक है, और उसके अंदर सप्लाई आती है, और मार्केट डाउन और मार्केट डाउन और मार्केट डाउन, ठीक है। तो आपको समझना है ये जो आपको ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी किसी शेयर के अंदर ट्रेड करना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये एन एस ई की वेबसाइट पे आके ये चेकआउट करना है कि अल्टीमेटली भाई मार्केट कर क्या रहा है, मार्केट किस डायरेक्शन में जा रहा है। पहली कंडीशन होगी ये चीज आपको पता चलेगी। फिर उसके बाद भाई यहाँ पे टॉप मूवर्स पे आके आपको चेकआउट करना है कि भाई टॉप मूवर्स पे जैसे अभी देखो ये ये चल रहा है, फिर ये चल रहा है, फिर ये चल रहा है, ये चेक कर लिया। फिर इसके बाद देखना है कि भाई जो वॉल्यूम है किस शेयर के अंदर सबसे बेस्ट आ रहा है। मॉर्निंग में ही आपको देखना है, ये थोड़ा सा जल्दी करना पड़ेगा, नाइन थर्टी तक आपको ट्रेड भी पंच करना है और इलेवन तक आपका टारगेट भी हिट हो जाएगा, ठीक है। ग्यारह बजे तक भाई आपका टारगेट भी हिट हो जाएगा और फिर आप मजे करो, या लॉस होगा या टारगेट होगा। और लॉस की बात मैं करूं भाई, दो परसेंट से ज्यादा स्टॉप लॉस का रिस्क मत लेना, दो परसेंट से ज्यादा रिस्क नहीं होना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली शेयर्स है, गिर भी सकता है बढ़ भी सकता है, तो दो परसेंट से ज्यादा जो आपका रिस्क है मेरे भाई वो रिस्क नहीं होना चाहिए। ये बात आपको अभी समझ लेनी है, तो ये बाद में नहीं बताएगा कोई भी, दो परसेंट ज्यादा रिस्क आपका नहीं होना चाहिए। एंड वेल दोस्तों, अगर आपको ये पूरा डिटेल में समझना है, मैं लाइव करके आपको दिखाऊं कि भाई कैसे हमें चेकआउट करना है, तो वो मैं लैपटॉप स्क्रीन से आपको नेक्स्ट वीडियो, अगर आप चाहते हो then मैं आपके लिए एक नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा स्टॉक्स ऑप्शन स्पेशल। तो ये वीडियो बहुत गजब की होगी, I think आपको समझ आया होगा कि कैसे स्टॉक्स में ट्रेड लेना है, स्टॉक ऑप्शन कैसे चूज करना है। वेल, तो डाउट अगर कोई आता है तो then comment box में कमेंट करना, एंड इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर लो यार, वहां पे भी आप डिस्कशन कर सकते हैं। सो मिलेंगे दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।